वैश्विक मृदा का वर्गीकरण यानी classification of world soil. विश्व की मृदाओं का वर्गीकरण विभिन्न आधारों और विभिन्न रूपों में किया गया है। मृदा विज्ञान के विकास एवं मिट्टियों के वर्गीकरण की पहल रूसी वैज्ञानिकों के नाम है, किंतु अमेरिकी मृदा विशेषज्ञों की भूमिका विशेष महत्वपूर्ण है। रूसी भौमिकीविद एवं भूगर्भ शास्त्री V.V. Dakuchev ने अठारह से 1900 के बीच किए गए अपने अध्ययनों के फलस्वरूप बताया कि मृदा एक स्वतंत्र इकाई है, जिसके लक्षण जलवायविक प्रक्रियाओं और पौधों के क्रियाकलाप द्वारा निर्धारित होते हैं। रूसी वैज्ञानिकों ने मिट्टियों का वर्गीकरण क्षेत्र विशेष की जलवायु तथा वनस्पतियों के आधार पर किया है, इसलिए इनकी अपेक्षा अमेरिकी वर्गीकरण अधिक व्यापक, प्रचलित और मान्य है। प्रसिद्ध अमेरिकी मृदा विशेषज्ञ C.F. Marbut ने 1938 में एक मृदा वर्गीकरण के व्यापक तंत्र की योजना प्रस्तुत की। इस योजना को USDA तंत्र के रूप में जाना जाता है, क्योंकि इस योजना का निर्माण USDA यानी United States Department of Agriculture के तत्वाधान में किया गया। इस योजना के तहत विश्व की मिट्टियों का वर्गीकरण तीन श्रेणियों यानी ऑर्डर्स में किया गया। वे तीन वर्ग इस प्रकार हैं। नंबर एक, पार्श्विक मृदा यानी जोनल soil. नंबर दो, अपार्श्विक मृदा यानी अजोनल soil. नंबर तीन, अंतरपार्श्विक मृदा यानी इंटरजोनल soil. अब हम संक्षेप में इनका अध्ययन करें। नंबर एक, पार्श्विक या कटिबंधी मृदा यानी जोनल soil. यह जलवायु एवं वनस्पति के दीर्घकालीन प्रभाव से निर्मित पूर्ण विकसित एवं प्रौढ़ मृदा है। इनके मुख्य दो उपभाग किए जाते हैं, पेडाकल तथा पेडाल्फर। नंबर एक, पेडाकल। इस प्रकार की मृदा के चेरनोजम एवं सेरोजम नामक दो उपभाग किए जाते हैं। आइए अब इनका क्रमशः अध्ययन करें। चेरनोजम, यह घास प्रदेशों में पाई जाने वाली मृदा है। यह सर्वाधिक उपजाऊ और भुरभुरी मिट्टी है। इसमें उर्वरक और सिंचाई की आवश्यकता कम पड़ती है। इसके आ स्तर में ह्यूमस की अधिकता एवं बा स्तर में चूना की अधिकता होती है। रूस के स्टेपी प्रदेश में इसे ब्लैक अर्थ soil ह्यूमस की अधिकता के कारण कहते हैं तथा आर्द्र शीतोष्ण लंबी घास प्रदेशों जैसे अमेरिका और कनाडा के प्रेयरी प्रदेश, अर्जेंटीना के पंपास एवं हंगरी के पुस्ता में इसे ब्रेमिजेम्स मिट्टी कहते हैं। यह चेरोनोजम से कुछ भिन्नता लिए हुए होती है। चेरोनोजम मृदा को ही घास प्रदेश के शुष्क भागों, विशेषकर यूएसए के ग्रेट बेसिन के पठार में चेस्टनट कहते हैं। चेस्टनट एक भूरी पेडाकल soil है।
सिरोजम, यह शुष्क मरुस्थलीय प्रदेशों में पाई जाने वाली मिट्टी है। इसमें ह्यूमस तत्वों का अभाव होता है। इसका पीएच मान आठ से अधिक होता है। नंबर दो, पेडाल्फर मृदा। यह वन प्रदेश की मृदा है। पेडाकल की भांति पेडाल्फर के भी मुख्य दो भेद किए जा सकते हैं। नंबर एक, पॉडजोल तथा नंबर दो, पॉडजोलिक। आइए अब इनका क्रमशः अध्ययन करें। नंबर एक, पॉडजोल मृदा। ये मुख्यतया रूस स्थित साइबेरिया के टैगा वन प्रदेश की मिट्टी है। पॉडजोल शब्द की उत्पत्ति रूसी शब्द जोला से हुई है, जिसका अर्थ है राख। यह एक परिपक्व मिट्टी है, जिसमें मृदा के तीनों संस्तर पाए जाते हैं। परिपक्व मिट्टी उपजाऊ मृदा होती है, किंतु पॉडजोल एक अनुपजाऊ मृदा है। कारण यह है कि टैगा प्रदेश के कोणधारी वृक्षों की पत्तियाँ एक प्रकार का अम्ल यानी एसिड निकालती हैं, जिससे मृदा के खनिज तत्व एवं ह्यूमस तत्व गलकर भूमिगत हो जाते हैं और मृदा अनुपजाऊ हो जाती है। अर्थात यहाँ मृदा विक्षालन यानी soil लीचिंग अधिक होता है। इसका पीएच मान लगभग चार तथा मृदा अम्लीय होती है। पॉडजोल को चार उपभागों में विभक्त किया जाता है। टेरारोशा मिट्टी इसी का एक उपभाग है, जो ब्राजील में कॉफी उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है। टेरारोशा मिट्टी मुख्यतया भूमध्य सागरी और चूना वाले क्षेत्रों में पाई जाती है। इसमें भी ह्यूमस की कमी होती है। नंबर दो, पाटजोलिक मृदा। ये पाटजोल मृदा से ज्यादा उपजाऊ मृदा है। नंबर दो, अपार्श्विक मृदा यानी अजोनल soil. यह अविकसित, अपरिपक्व एवं नवीन मृदा है। यह कई प्रकार की शैलों से बनने के कारण पर्याप्त उपजाऊ मृदा है। यह स्थानबद्ध नहीं है। इसमें स्थानांतरण की प्रक्रिया अनवरत जारी रहती है। इसमें संस्तरों का भी अभाव होता है। इसका निर्माण किसी विशेष प्रक्रिया के तहत नहीं हुआ है। जलोढ़, रेगुर यानी काली, हिमोढ़, वायुओढ़, लोयस आदि इसी मिट्टी के विभिन्न रूप हैं। लेटराइट जो कि उपयुक्त प्राकृतिक ढाल वाले क्षेत्रों में विक्षालन यानी लीचिंग की प्रक्रिया के फलस्वरूप बनती है, भी इसी में शामिल की जाती है। नंबर तीन, कटिबंधांतरित मृदा यानी इंटरजोनल सॉइल्स। ऐसी मिट्टी जिन पर जलवायु और वनस्पति की अपेक्षा अन्य कारकों का अधिक प्रभाव रहता है, को कटिबंधांतरित मृदा कहते हैं। इस मृदा का निर्माण उन क्षेत्रों में होता है जहाँ जल निकास की उचित प्राकृतिक व्यवस्था नहीं होती है और निम्न क्षेत्रों में जल भराव की स्थिति रहती है। लवणीय यानी सेलाइन, क्षारीय यानी एल्कलाइन, सोलोनेत, सोलोथ, दलदली मृदाएँ जैसे स्वाम्प्स, मार्शेस, बाक्स एवं प्लानोसाल तथा चारागाह मिट्टियाँ यानी मीडो सॉइल्स तथा कैल्शियम युक्त रेंडजिना मिट्टियाँ आदि इसी श्रेणी में रखी जाती हैं।